Welcome back to my channel. आज हम ड्राई फ्रूट और khajoor ke laddoo बनाएंगे जो टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होते हैं। तो इसको शुगर पेशेंट भी खा सकते हैं, इसमें कोई हमने चीनी का अलग से इस्तेमाल नहीं किया है और ये बनाना बहुत ही आसान है। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं। खजूर की बर्फ़ी बनाने के लिए हमने ये खजूर ली है चार सौ ग्राम और ये खजूर इस तरह की हमने मुलायम और सॉफ्ट ली है। इस तरह से हम अपने खजूर के सभी बीज को निकाल करके मिक्सी के जार में डाल करके इसे बारीक बारीक पीस लेंगे। दो सौ ग्राम हमने ये छुआरे लिए हैं, छुआरे हमने धो करके बारीक बारीक इसके पीस बना लिए हैं, इसको भी हम मिक्सी में पीस लेंगे। दो सौ ग्राम के करीब हमने ये अपने मखाने लिए हैं। सौ ग्राम के करीब हमने नारियल लिया है, नारियल को हमने कद्दूकस कर लिया है। और सौ ग्राम हमने बादाम लिए हैं, बादाम को हमने इस तरह से बीच में दो पीस बना लिए हैं इसके। दो सौ ग्राम के करीब हमने अखरोट लिए हैं, अखरोट को हमने बारीक बारीक काट लिया है। दो सौ ग्राम हमने काजू लिए हैं, काजू को भी हमने बीच में से दो पीस बना लिए हैं। और ये खसखस लिए हैं हमने, जिसको हम पोसत भी बोलते हैं। दो सौ ग्राम हमारे पोसत हैं ये। अब हम अपनी बर्फ़ी को बनाना शुरू करते हैं। खजूर की बर्फ़ी बनाने के लिए गैस पे हमने एक कढ़ाई को चढ़ा करके रखा है। अब हम इसमें अपने मखाने डालेंगे और मखानों को हम अपने रोस्ट करेंगे। गैस का फ्लेम हम धीमा रखेंगे और मखानों को हम इस तरह से चलाते हुए भूनेंगे और इन्हें क्रिस्पी करारा बनाएंगे। मखाने हमारी सेहत का ख़जाना है और ये हमारी हड्डियों को मजबूत करता है। दो से तीन मिनट हो चुके हैं मखानों को हमारे भूनते हुए। मखाने हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम देखते हैं चेक करके, हमारे मखाने अच्छे से क्रिस्पी करारे हो गए हैं और हम इन्हें तोड़ रहे हैं तो ये आसानी से टूट रहे हैं। अब हम इन मखानों को निकाल लेते हैं। अब हम इसमें अपने बादाम को डालेंगे। बादाम को भी हम दो से तीन मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। बादाम भी हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं और ये हमारी हड्डियों को मजबूत करते हैं। कुछ देर के लिए बस हमें रोस्ट करना है इन्हें। बादाम भी हमारे भुन चुके हैं, ज़्यादा हमें नहीं भूनने हैं। अगर हम ज़्यादा भूनेंगे तो हमारे बादाम जल जाएंगे। अब इनको भी हम निकाल लेते हैं। और ये हमारे कटे हुए काजू हैं, काजू को भी हम कुछ देर के लिए भूनेंगे। काजू को हमें हल्की आंच पे भूनना है। काजू भी हमारे भुन चुके हैं, अब काजू को भी हम निकाल लेते हैं। और ये कटे हुए हमारे अखरोट हैं, अखरोट को भी हम कुछ देर के लिए भून लेंगे चलाते हुए। गैस का फ्लेम हम लो रखना है और लो फ्लेम पे अपने मेवों को हम भूनेंगे। अखरोट को हमने कुछ देर के लिए सेक लिया है, अखरोट भी हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इन्हें भी निकाल लेते हैं। और ये हमारी खसखस है, हम खसखस को भी भुनेंगे अपनी, कुछ देर के लिए चलाते हुए भुनेंगे। खसखस को भी हमने कुछ देर के लिए भून लिया है, खसखस का भी हमारा रंग चेंज हो गया है। अब हम इसे भी निकाल लेते हैं। और ये हमारा नारियल कद्दूकस किया हुआ, ये भी हम अपनी कढ़ाई में ऐड कर देंगे और कुछ देर के लिए इसको भी हम भून लेंगे। इस तरह से हम चलाते हुए इसको कुछ देर के लिए ही हमें भूनना है, ज़्यादा हमें नहीं भूनना है। और गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। khajoor ke laddoo में बस भूनने का ही काम होता है, वरना लड्डू तो बहुत जल्दी बन जाते हैं। नारियल को भी हमने कुछ देर के लिए भून लिया है, बस इतना ही हमें नारियल भूनना था। अब हम इस नारियल को भी अपने निकाल लेंगे। गैस पे हमने फिर कढ़ाई को अपने चढ़ा दिया है। एक स्पून भरकर डालेंगे हम अपना देसी घी और देसी घी को मेल्ट होने देंगे। और ये हमारी खजूर है जिसको हमने मिक्सी के जार में पीस करके रखा है, ये भी हम अपने घी में ऐड कर देंगे और कुछ देर के लिए इस खजूर को हम अपने घी में भुनेंगे।
कुछ देर के लिए अपनी खजूर को हम इस तरह से चलाते हुए इसे पकाएंगे। इसे हमें अच्छे से बेस करना है। खजूर को भी हमने कुछ देर के लिए भून लिया है और ये अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। और ये हमारे छुआरे हैं जो हमने मिक्सी के जार में पीस करके रखे थे, ये भी हम अपने छुआरे इसी में ऐड कर देंगे और कुछ देर के लिए अपने छुआरों को भी पका लेंगे। खजूर और छुआरों को हमने कुछ देर के लिए पका लिया है। अब हम इसमें सारी अपनी जो मेवे हमने भून करके रखी थी उनको सब ऐड करेंगे। सारी मेवों को इस तरह से मिला देंगे। अपनी सभी मेवा को हम अपनी खजूर में इस तरह से डालेंगे और गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। इसे अब मिलाएंगे। सभी ड्राई फ्रूट को हमने अपनी खजूर में मिला दिया है और ये अच्छा सा हमारा एक मिक्सचर बनके तैयार हुआ है। अब हम एक थैली लेंगे। आपके पास थैली हो, कोई डब्बा हो या ट्रे हो, आप उसमें इसे जमा लीजिए। हमने अपने मिक्सचर को कढ़ाई से अपनी थैली में डाल दिया है ठंडा होने के लिए। अब ये हमारा मिक्सचर ठंडा हो चुका है। अब हम इसके लड्डू बनाएंगे। सच मानिए ये लड्डू सेहत का ख़जाना है। आप इसकी बर्फ़ी भी जमा कर खा सकते हैं, आप इसके लड्डू बना सकते हैं। मैं इस तरह से लड्डू बनाऊंगी, आप इसके लड्डू ही बनाएं। लड्डू इसके बहुत अच्छे बनते हैं क्योंकि हमारी जो खजूर है उसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है। ये देखिए कितने अच्छे, कितने सॉफ्ट हमारे लड्डू खजूर के बन के तैयार हुए हैं। बाकी के लड्डू भी हम सब इसी तरह से बना करके तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, सारे लड्डू हमने बना करके तैयार कर लिए हैं। कितने अच्छे, कितने सॉफ्ट हमारे लड्डू बने हैं। आपको हम पास से तोड़ कर दिखाते हैं। ये लीजिए, ये हेल्दी और टेस्टी लड्डू आप अपने बच्चों को खिलाएं। घर में आपके जो बड़े बूढ़े हैं उनके दर्द रहता है घुटनों में, कमर में, उनके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है ये। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.